हेलो बच्चों, पढ़ाई में डाउट्स आते हैं, घबराइए मत, सबका सॉल्यूशन है डाउटनट। बच्चों, आपका किसी भी सवाल में अटक गए हो या आपसे सॉल्व नहीं हो पा रहा है, बस आपको उस क्वेश्चन का फ़ोटो लेना है, उसको क्रॉप करना है और पाँच सेकंड के अंदर अंदर उस क्वेश्चन का वीडियो सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। चाहे वो क्वेश्चन आपके होमवर्क का हो, cbse का हो, यूपी, बिहार, महाराष्ट्र, Rajasthan, MP या अन्य किसी बोर्ड का हो, चाहे आईआईटी, जेईई, नीट या क्लास सिक्स to ट्वेल्थ का सवाल हो, इन सब का जवाब मिलेगा Doubtnut App पर। या फिर कोई भी सब्जेक्ट हो, physics, chemistry, math, biology, science, आपके सभी सवाल के जवाब मिलेंगे डाउटनट पर। साथ ही अब डाउटनट पर पढ़िए कोटा की बेस्ट फैकल्टी जैसे G B sir, N J sir, Akanksha ma'am, Prince sir जैसे टॉप टीचर्स के, यानी अब पूरी पढ़ाई होगी Doubtnut App पर। तीन करोड़ से ज़्यादा बच्चे Doubtnut App पर पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप भी जाइए Doubtnut App इंस्टॉल कीजिए।
उदाहरण नंबर दस है, जो मैंने बताया था अंडर रूट दो तीन पाँच का, उससे थोड़ा सा अलग है। मतलब ऐसे नंबर जो अंडर रूट दो तीन पाँच तो आ रहे हैं, उसके साथ कोई नंबर आ रहा है, चाहे प्लस में आ रहा है, गुणा में, भाग में, कुछ भी, तो उसके लिए ज़्यादा बड़ा करने की ज़रूरत नहीं है। अगर फिक्स अंडर रूट दो तीन पाँच हो तो उसके लिए बहुत बड़ा होता है, लेकिन अगर उस अंडर रूट दो तीन पाँच के साथ कोई नंबर हो जो प्लस में भी हो सकता है, माइनस में भी हो सकता है, गुणा में भी हो सकता है और भाग में भी हो सकता है, चाहे ऐसे भाग में हो चाहे ऐसे भाग में हो, कैसे भी, तब उसके लिए मेथड थोड़ा क्या हो जाता है भाई आपके चेंज हो जाता है। तो हम उसके बारे में बताएंगे, हम उसके बारे में समझेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। हमें ये सिद्ध करना है कि ये एक अपरिमेय संख्या है। अगर ऐसा आ जाए ना, बिल्कुल ईजी होता है। यहाँ पर लिखा हुआ अपरिमेय, आपको क्या करना है, यहाँ पर माना माना पाँच माइनस अंडर रूट तीन क्या है, एक परिमेय संख्या है। अगर ये परिमेय संख्या है तो इसको हम a बटा बी के रूप में लिख सकते हैं, जहां पर b का मान क्या नहीं होना चाहिए, जीरो नहीं होना चाहिए। अब सिंपल सा है, केवल अंडर रूट वाला रखना है इधर, बिना अंडर रूट रखना है उधर। तो हम यहाँ पर लेते हैं अंडर रूट तीन बराबर a बटा b, plus का पाँच है उधर भेज दो, हो जाएगा माइनस में, और ये ऑलरेडी आपके माइनस में ही है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे भाई, b लेंगे यहाँ पर लसप, तो a का a इधर गुणा हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपके पाँच बी। आप थोड़ा साइन चेंज कर सकते हो। अगर मैं इधर आपके प्लस का अंडर रूट तीन रखता हूँ तो इधर क्या सब चेंज हो जाएगा, माइनस वाला हो जाएगा प्लस, प्लस वाला हो जाएगा माइनस बटा बी।
बस आपको ये करना है कि अंडररूट वाली संख्या के अलावा सभी को उधर भेजो, एडलेस जो भी करना है कर लो। अब उसके बाद आपको कुछ तीन चार लाइन है वो आपको याद करनी पड़ेगी, उसके हिसाब से आपको सॉल्व करना है। तो क्या लिखना है आपको, इधर क्या क्या number है, इधर पाँच है, ए और बी है, तो हम यहाँ लिखेंगे पाँच ए और बी पूर्णांक है। देखो अगर ये पूर्णांक है इसका मतलब है ये जो संख्या दे रखी है पाँच बी माइनस ए बटा बी, यह एक परिमेय संख्या होगी, क्योंकि पूर्णांकों से बनी संख्या क्या होती है, परिमेय होती है। अगर ये परिमेय है तो यहाँ पर बराबर का साइन लगा हुआ है, अगर ये परिमेय है तो आपके जो अंडररूट तीन है, क्योंकि यहाँ पर तीन है तो तीन आएगा, दो है तो दो आएगा, इसीलिए अंडररूट तीन भी एक क्या होगी, परिमेय, क्योंकि ये परिमेय यहाँ बराबर का साइन लगा हुआ है, ये परिमेय तो ये भी परिमेय। परंतु इस तथ्य का विरोधाभास प्राप्त होता है कि अंडररूट तीन एक अपरिमेय संख्या है। अतः ये निष्कर्ष निकालते हैं कि ये वाला जो क्वेश्चन लिखा हुआ है पाँच माइनस अंडररूट तीन एक अपरिमेय संख्या है। तो आप ये लाइन में कुछ रट सकते हैं, कहाँ पर क्या लिखना है थोड़ा ध्यान दे सकते हैं। उदाहरण नंबर ग्यारह है, हमें सिद्ध करना है कि ये अपरिमेय संख्या है। तो सिंपल है, यह अपरिमेय है, हम इसे क्या मान लेंगे, परिमेय मान लेंगे। तो हम यहाँ लिखते हैं माना तीन अंडररूट दो क्या होगी, एक परिमेय संख्या होगी। पहले हमें क्या मानना है, इसे परिमेय संख्या मानना है। अगर ये परिमेय संख्या है तो इसको हम a बटा बी के रूप में लिख सकते हैं, जहां पर b का मान क्या नहीं होना चाहिए, जीरो नहीं होना चाहिए। अब ये गुणा है तो ये जाएगा भाग में, तो ये हो जाएगा अंडररूट दो बराबर हो जाएगा a बटा तीन बी। बस यहाँ तक ये करना है। इधर आपके प्लस का अंडररूट आ जाए, उधर बाकी सब भेज दो। अब हम यहाँ पर लिखेंगे, बस इतना सा करने के बाद कुछ लाइनें आपको लिखनी है। क्या लिखोगे, इधर क्या क्या है, तीन ए बी है, तो तीन ए और बी पूर्णांक है, इसीलिए ए बटा तीन बी एक परिमेय संख्या होगी, क्योंकि ये पूर्णांक है तो पूर्णांक हमेशा परिमेय संख्या बनाता है। अगर ये परिमेय है तो ये भी क्या होगी, एक परिमेय संख्या होगी। परंतु हम जानते हैं कि अंडररूट दो तो क्या है, एक अपरिमेय। अगर ये अपरिमेय है तो तीन अंडररूट दो भी क्या होगी, अपरिमेय संख्या होगी। क्वेश्चन नंबर दो आपके देर का है, सिद्ध कीजिए कि ये एक अपरिमेय संख्या है। तो पहले हमें क्या मानना पड़ेगा, इसको परिमेय मानना पड़ेगा। तो हम यहाँ पर मानते हैं, तो माना कि ये संख्या क्या है अभी आपके परिमेय। माना तीन प्लस दो अंडररूट पाँच एक क्या है, परिमेय संख्या है। पहले हम इसे परिमेय मान लेते हैं। अगर ये परिमेय है तो इस संख्या को हम a बटा बी के रूप में लिख सकते हैं, जहां पर b का मान क्या नहीं होना चाहिए, जीरो नहीं होना चाहिए।
अब इस तीन को उधर भेजेंगे तो दो अंडर रूट पाँच बराबर होगा ए बटा बी माइनस तीन। अब इधर चाहो तो लसप ले सकते हो, लसप क्या आएगा भाई आपके बी, तो इधर होगा ए, तिरछा गुणा करेंगे तो ये आएगा आपके तीन बी। अब ये गुणा है तो आएगा भाग में, तो अंडर रूट पाँच बराबर आ गया है ए माइनस तीन बी बटा, ये गुणा है तो आएगा भाग में, ऐसे ये आया आपके। यहाँ तक ही करना है बस, इधर अंडर रूट रखना है, बाकी सब उधर भेज दो और प्लस माइनस करना है वो कर लो। अब इधर दो भी है, तीन भी है, ए और बी भी है, तो हम यहाँ लिखेंगे दो तीन ए और बी पूर्णांक है, इसका मतलब ये संख्या, इसीलिए ए माइनस तीन बी बटा दो बी एक परिमेय संख्या होगी। अगर ये परिमेय है तो बराबर में जो लिखी संख्या वो भी क्या होगी, परिमेय होगी। परंतु हम सभी जानते हैं कि अंडररूट पाँच तो क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। अतः निष्कर्ष निकलता है कि ये वाला तीन प्लस दो अंडररूट पाँच क्या होगी, एक अपरिमेय संख्या होगी। एक पॉइंट तीन का क्वेश्चन नंबर तीन दे रखा, हमें सिद्ध करना है कि ये क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। तो हम क्या करेंगे, पहले इसका हर का परिमेयकरण करेंगे जो हम क्लास नाइन्थ में करते थे। तो हमारे पास जो number दे रखा है इसका हम करेंगे हर का परिमेयकरण। एक बटा अंडररूट दो दे रखा है, हमें करना है हर का परिमेयकरण। तो अंडररूट दो को यहाँ भी गुणा करेंगे और यहाँ पर भी गुणा करेंगे, तो ये हो जाएगा अंडररूट दो बटा दो ऐसे। अब हम यहाँ पर लिखेंगे, ये जो हमने किया हुआ है आप लिख सकते हो कि मैंने यहाँ पर किया हुआ है हर का परिमेयकरण। माना ये जो संख्या है क्या मान लिया हमने, परिमेय संख्या, लेकिन हमें देखो इसको मानना पड़ेगा क्योंकि ऐसे हल नहीं होगा, इसको हर का परिमेयकरण करना पड़ेगा। उसके बाद हम लिखेंगे अंडररूट दो बटा दो एक क्या है, परिमेय संख्या है। अगर ये परिमेय संख्या है तो इसको हम a बटा बी के रूप में लिख सकते हैं, जहाँ पर b का मान क्या नहीं होना चाहिए, जीरो नहीं होना चाहिए। अब देखो ये भाग में उधर जाएगा, गुणा में हो जाएगा, तो अंडररूट दो का मान हो जाएगा कितना, दो ए बटा बी हो जाएगा। बस हमें इधर अंडररूट रखना है, बाकी उधर भेज दो। अब ये हमारे पास यहाँ तक ही करना है सॉल्व। उसके बाद वही तीन चार लाइनें लिखनी है। क्या लिखोगे यहाँ पर, एक तो दो ए बी है तो हम यहाँ लिखेंगे दो ए और बी पूर्णांक है, इसीलिए दो ए बटा बी मतलब ये वाली संख्या परिमेय होगी। अगर ये परिमेय है, यहाँ बराबर लिखा हुआ है, तो ये भी क्या होगी, परिमेय होगी। परंतु इस तथ्य का विरोधाभास प्राप्त होता है, हमें पहले से ही मालूम है कि अंडर रूट दो जो है ये वाली संख्या एक अपरिमेय संख्या है। इसका मतलब ये जो संख्या लिखी हुई है एक बटा अंडर रूट दो, यह एक अपरिमेय संख्या होगी। तीसरे का दूसरा दे रखा है, हमें सिद्ध करना है कि यह अपरिमेय संख्या है। हम क्या करेंगे, सिंपल सा है, यहाँ पर लिख देंगे माना, सिद्ध तो अपरिमेय करना है लेकिन हमें इसको क्या मान लेना, परिमेय मान माना सात अंडर रूट पाँच एक क्या होगी, परिमेय संख्या मानना पड़ेगा आपको। अगर ये परिमेय संख्या है तो इसको हम a बटा बी के रूप में लिख सकते हैं, जहां पर b का मान क्या नहीं होना चाहिए, जीरो नहीं होना चाहिए। अब ये गुणा है तो भाग में, तो यहाँ आएगा अंडर रूट का पाँच बराबर a बटा सात बी। बस यहाँ पर अंडर रूट आना चाहिए, इधर बाकी सब भेज दो। अब हमें क्या करना है, अब इसको सॉल्व, आगे यहाँ पर लाइनें लिखनी है और कुछ भी नहीं है बस। इसमें देखो इधर सात ए बी है तो हम लिखेंगे सात ए और बी पूर्णांक हैं, इसीलिए ये संख्या ए बटा सात बी एक परिमेय संख्या होगी। अगर ये परिमेय है इसका मतलब है कि ये वाली संख्या भी परिमेय होगी, परंतु हम जानते हैं ये विरोधाभास है कि अंडर रूट पाँच क्या है, एक अपरिमेय। अगर ये अपरिमेय है इसका मतलब ये भी क्या होगी, अपरिमेय। ऐसे जो क्वेश्चन है वो आपको यहाँ पर लिखना है, इति सिद्धम। तीसरे का तीसरा दे रखा आपके, सिद्ध करना है कि यह अपरिमेय है। तो पहले हमें क्या मानना है, इसे हम परिमेय मानना है। तो हम यहाँ लिख देते हैं माना छः प्लस अंडर रूट दो एक क्या है, परिमेय संख्या मानते हैं। माना कि ये एक परिमेय संख्या है। अगर ये परिमेय है तो इसको हम a बटा बी के रूप में लिख सकते हैं, जहाँ पर b का मान क्या नहीं होना चाहिए, जीरो नहीं होना चाहिए। इसको उधर भेज दो तो अंडर रूट दो बराबर होगा a बटा b, plus का उधर भेज दो तो माइनस, लसप ले लो तो क्या आएगा, लसप हम b आएगा नीचे, इधर a का a, इधर तिरछा गुणा कर लेंगे, ये हो जाएगा छः बी, छः बी। अब यहाँ पर तीन नंबर है हमारे पास, ए बी और छः, तो मैं यहाँ लिखता हूँ छः ए और बी, ये तीनों पूर्णांक है। इसका मतलब ये संख्या ए माइनस छः बी बटा बी एक परिमेय होगी। अगर ये परिमेय है इसका मतलब ये संख्या भी क्या होगी, आपके परिमेय होगी। परंतु हम जानते हैं कि अंडर रूट दो तो क्या है, एक अपरिमेय, इसका मतलब ये संख्या भी क्या कहलाएगी, आपके अपरिमेय कहलाएगी। इति सिद्धम, ऐसे आपको सिद्ध।